हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Arvindstudycentre में। मैं आपका साथी अरविंद कुमार। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो कैसी चल रही है आपकी स्टडी? तो हमने CTET एग्ज़ाम जो 28 दिसंबर और 29 दिसंबर को था, तो हमने चैनल पे अपने चैनल से जाकर और रिपोर्टिंग किया CTET exam centre पे, CTET exam centre पे। तो क्या-क्या बच्चों में समस्या आ रहा है, समस्या क्या आ रहा है वह हम आपको आज पूरा बताएंगे। आ-, आपको क्या करना है तो सारा आज हम डिटेल आपको बताएंगे। तो हम चलिए और सेंटर पे जो गए हैं और मैंने जो रिपोर्टिंग किया है उस रिपोर्टिंग में हम आपको बता दें कि भर भर के जो कमेंट आ रहे हैं उस कमेंट को हम सभी विद्यार्थियों के बीच रखना चाहेंगे, ताकि जिनका 9 तारीख का एग्ज़ाम है, कब है, नौ दिस-, नौ जनवरी से एग्ज़ाम है, जिनका 9 जनवरी से एग्ज़ाम है उनके लिए। और काफ़ी संख्या में विद्यार्थी जो कह रहे हैं वह एग्ज़ाम किस मूड में होना चाहिए। तो चलिए हम देखते हैं और क्या-क्या दिक्कत हुआ है। तो कमेंट में जो आया है वह हम आपको पूरा एनालिसिस कर देते हैं कि क्या है। तो चलिए हम बताते हैं आपको कमेंट में क्या लिखा हुआ है। देखिए क्या लिखा हुआ है। जिन्होंने कमेंट किया है वह पूजा शर्मा है। वह 22 घंटा पहले हमको, यानी 29 तारीख को जो एग्ज़ाम था, 29 दिसंबर को जो एग्ज़ाम था, लास्ट एग्ज़ाम, उस दिन का वीडियो है जिसमें हमने एक वीडियो बनाया। उसमें एक विद्यार्थी का क्या हुआ कि उस विद्यार्थी का, उम, जो सिस्टम था उस सिस्टम हैंग कर लिया गया या हैंग हुआ, उस पर हम वीडियो बनाए हुए हैं, तो वो भी देख लीजिएगा वीडियो। लेकिन क्या-क्या बच्चे की परेशानियां हैं वो हम आपको बता देते हैं जो कमेंट हमको मिल रहा है। चलिए देखते हैं क्या है कमेंट में। यहाँ ऑनलाइन में काफ़ी लोगों को दिक्कत हुआ है और मुझे भी जूम की, उम, बार-बार स्क्रॉल करके पैसेज पढ़ना, पढ़ना था, अ, कर रहा था, जिससे टाइम वेस्ट हुआ काफ़ी। तो जिनका एग्ज़ाम आप तो जान ही रहे हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जा रहा है, तो आपको प्रैक्टिस सबसे पहले ज़रूरी है। फिर आगे देखते हैं क्या है कमेंट। उन्हीं का है जो इसलिए ऑफलाइन ही बेस्ट है, और ऑफलाइन में आ गया तो इसमें लिख रहा है कि कौन-कौन मेरा सपोर्ट करता है, लाइक कमेंट करे। तो इनको जो किया है वह 5 लोग ही सपोर्ट किया है। लेकिन आगे देखते हैं क्या है, आगे आगे देखिए क्या है। उम, आगे देखिए अर्जुन कुमार जो 24 मिनट पहले हमको, अ, कमेंट किए हैं, वह CTET ऑफलाइन होना चाहिए, CTET ऑफलाइन के लिए लोग मांग कर रहे हैं। फिर आगे देखते हैं अगला कमेंट क्या है। यह है रंजन कुमार जो कि 8 घंटा पहले हमको, उम, कमेंट किया है, वह है दानापुर में एक सेंटर है एक्टिव एक्टिव इन सॉल्यूशन के नाम से वाला भी यही हाल था। जो सेंटर भाई साहब का था वह राकेश रंजन का, वहीं भी इसी तरह का हुआ है। जो किस तरह का हुआ है तो उसका हम वीडियो आपको दिखा देंगे, लास्ट में वीडियो देखिएगा, एंड स्क्रीन पर रहेगा। और आपको बता दें कि एंड स्क्रीन और आई बटन पे रहेगा, आपको मिलेगा। अब देखिए यहाँ बहुत लोग सही बात कर रहे हैं। अब वो बात क्या चीज़ का सही है, तो जिस वीडियो में हमने डाला था एक बच्चे बच्ची के साथ बहुत बड़ा, समझिए एक अभ्यर्थी के साथ बहुत बड़ा हादसा हुआ, क्योंकि उस एग्ज़ाम सेंटर के अंदर गया और उसका एक बार क्वेश्चन खुला, पूरा जूम हो गया, उसके बाद सिस्टम का क्वेश्चन वो सॉल्व नहीं कर पाया और रो रो कर अपना सारा बात बता रही है। उसी में का एक कमेंट हम लेके आए हुए हैं। देखिए उसके बाद क्या है, शुगु वाजपेयी जो दस घंटा पहले किया है, ऑफलाइन होना चाहिए, पिछली बार मेरे साथ भी हुआ, पिछले बार भी हुआ इस तरह का। अब देखिए तो कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या है, मैं कोमल कुशवाहा है, हाँ मेरे यहाँ भी बहुत से सिस्टम बहुत ख़राब हालात में था। भाई कहाँ से हैं तो ये पता नहीं है, लेकिन ये लिख रहे हैं कि काफ़ी हालात में था। यहाँ लिख रहा है कि ऑफलाइन ही बेस्ट है। यहाँ देखिए ऑफलाइन ही होना चाहिए। ऑफलाइन का बच्चे अधिक मांग कर रहे हैं कि देहात से बिलोंग करते हैं, जिनको कंप्यूटर का जानकारी नहीं है, उनको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो आप भी अगर अभी आपका नौ दिसंबर को एग्ज़ाम है, नौ दिसंबर को एग्ज़ाम है, कब है, नौ दिसंबर का एग्ज़ाम है, तो आप उससे पहले आप कंप्यूटर पर जाके प्रैक्टिस कर लीजिए। और एक तो दिक्कत सबसे बड़ा समस्या है कि ऑनलाइन जो एग्ज़ाम हो रहा है उसमें आपका जूम जब हो जा रहा है बड़ा फिगर में, तो आप क्या करिए कि अपने एग्ज़ामिनर अपने एग्ज़ामिनर को कंप्लेन करिए, और एग्ज़ामिनर नहीं सुनता है तो आपको कंट्रोल रूम में कहाँ जाना है, आपको कंट्रोल रूम में जाइए और उसको कंप्लेन करिए। तो अन तो देखिए आगे चलते हैं क्या है, फिर आगे देखते हैं क्या है। एक भाई है शर्मिला यादव, इस शर्मिला है जो शर्मिला यादव, मेरे मेरा भी लास्ट टाइम में ऐसा ही हुआ था। अब क्या दिक्कत है तो ऑफलाइन का मांग सभी लोग कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं क्या है। मुन्नी देवी वह लिख रहा है इनके मन में कोई चोरी नहीं है तो ऑफ ऑन पेपर क्यों नहीं कराते, ऑफलाइन क्यों नहीं कराते। तो अब इन्होंने अपना सीबीएसई एग्ज़ाम जो कंडक्ट करा रही है उन पे इनको डाउट है। फिर भी आगे देखते हैं क्या है।
यहाँ है देवेंद्र कुमार, ऑफलाइन ही होना चाहिए। सभी लोग ऑफलाइन का मांग कर रहे हैं। और हम आपको बता दें जो मेरा कमेंट था वह कमेंट को हम आप लोगों के बीच रख दिए और ऑफलाइन एग्ज़ाम का अधिक बच्चे मांग कर रहे हैं। और इसका जो वीडियो बनाने का मकसद था, जो एक अभ्यर्थी अभ्यर्थी थी और उनका क्या हुआ कि अंदर में जो सिस्टम था वह हैंग कर लिया गया या हैंग हो रहा था या क्वेश्चन जूम होके जूम होके रह गया। तो कैसी लगी हमारी खबर और <clears throat> अच्छी लगी होगी तो दोस्तों के साथ शेयर करिए। आप लोग सावधानी पूर्वक अपना एग्ज़ाम दीजिए और एग्ज़ामिनर से कंप्लेन करिए, किसी प्रकार का दिक्कत है नहीं सुनता है तो आप जाइए और कंट्रोल रूम में अपना शिकायत दर्ज करिए। फ़िलहाल इतना ही। और कोई आपके आसपास मीडिया बंधु है उनको अपना बता दीजिए किस तरह का हालात अंदर हुआ उनके साथ। फ़िलहाल इतना ही, नेक्स्ट खबर में धन्यवाद।